Hello friends, welcome to RM English classes. Friends, पिछली वीडियो में हम आपको थैंक यू के प्रकार बताए थे कि थैंक यू कितने प्रकार से कहा जा सकता है, और आज की वीडियो में हम बताएंगे थैंक यू का जवाब, मतलब थैंक यू के जवाब में हम क्या-क्या शब्द यूज कर सकते हैं और कौन सा शब्द किन मौक़ों पर बोला जा सकता है। क्योंकि जितने प्रकार के शब्दों का आप यूज करेंगे, जितनी वैरायटी आपकी इंग्लिश में रहेगी, उतनी ज़्यादा इंग्लिश आपकी इम्प्रेसिव रहेगी। तो इसलिए देख लेते हैं कौन सा थैंक यू के जवाब में कौन कौन से शब्द कहे जा सकते हैं और किन मौक़ों पर कहे जा सकते हैं। तो पहला शब्द है वेलकम। तो सबसे ज़्यादा वेलकम का प्रयोग लोग करते हैं कि बचपन से ही छोटे बच्चों को भी सिखा दिया जाता है, बड़ों को भी, हमको भी सिखाया जाता है कि कोई भी थैंक यू बोले तो आप वेलकम बोल देना। तो और कोई आपसे आपकी कुछ हेल्प करे आप ज़रूर थैंक यू बोल देना, और या फिर कोई थैंक यू बोले तो वेलकम बोल देना। तो वेलकम का प्रयोग बहुत ज़्यादा हम यूज़ करते हैं। तो वेलकम का अर्थ होता है वेलकम में स्वागत है, या वेलकम की जगह आप यू आर वेलकम भी बोलते हैं। तो यू आर वेलकम का अर्थ होता है कि आपका स्वागत है, यानी कि आप कहना चाहते हैं कि आपका स्वागत है, आप दोबारा भी मेरी मदद ले सकते हैं। ये बताने के लिए आप वेलकम या यू आर वेलकम बोलते हैं। तो अब दूसरा शब्द है नो प्रॉब्लम। नो प्रॉब्लम का मतलब क्या होता है? कोई दिक्कत नहीं। तो छोटी सी मदद के लिए नो प्रॉब्लम हम बोलते हैं। जब कोई आपकी छोट छोटी सी मदद कर देता है या आप किसी की कर देते हैं तो थैंक यू जो आदमी बोलता है तो थैंक यू के जवाब में आप कहते हैं नो प्रॉब्लम। आप किसी की छोटी सी मदद कर दिए और वो आदमी आपको थैंक यू बोला तो आप कह सकते हैं उसको नो प्रॉब्लम। तो जैसे आप जा रहे हैं सड़क पर, किसी का पेन गिर गया, आप उठा के दे दिए, रुमाल गिर गया दे दिए, उठा कर दे दिए, लिफ्ट में किसी के लिए बटन आप दबा दिए और किसी को रास्ता बता दिए, और खाते समय किसी को चम्मच पास कर दिए कि चम्मच दे देना, कोई भी छोटी सी मदद आप कर देते हैं। क्लियर। जैसे आप स्टूडेंट्स हैं तो साथ में पढ़ रहे हैं, किसी का पेन गिर गया तो आप उठा के दे दिए, रास्ते रास्ते में कहीं भी छोटी सी मदद करने के लिए इस तरह से आप नो प्रॉब्लम का प्रयोग करते हैं। अगर वो आदमी आपको बोलेगा थैंक यू, आप पेन दिए तुरंत बोलेगा थैंक यू, तो आप तुरंत दे दिए, आप बोल देंगे नो प्रॉब्लम। क्लियर। तो इस तरह से आप पेन उठा के देना, रुमाल देने के लिए, चम्मच पास करने के लिए, क्लियर, लिफ्ट के बटन दबाने के लिए, कोई भी छोटी सी मदद करने के लिए आप नो प्रॉब्लम का प्रयोग करेंगे। अगला वर्ड है इट्स ओके। इट्स ओके का प्रयोग हम किन मौक़ों पर करते हैं? तो इट्स ओके आपको तब बोलना चाहिए जैसे ओरली मदद करने के लिए। आप किसी को ओरली मदद कर दिए, बोल कर मदद कर दिए। जैसे आप कोई आपसे पूछ लिया, आप कहीं जा रहे हैं तो आपसे कोई आपसे कुछ पूछताछ कर लिया, आप बोल कर उसको कुछ मदद बता दिए तो वो थैंक यू बोलेगा तो आप कहेंगे इट्स ओके। क्लियर। लेकिन इसका प्रयोग वहाँ भी होता है जैसे मतलब कि जा रहे हैं आप और कोई आदमी कह दिया कि हमारा ये काम कर दो। मान लीजिए आप फैमिली के साथ कहीं पर जाने वाले हैं, ट्रेवल पर जाने वाले हैं, कहीं यात्रा पर जाने वाले हैं, तो आप दरवाज़ा को लॉक किए, कई लोग हो सारे हो सब, तो तब तक आपका भाई कहा या आपकी बहन कहे कि भैया मेरी मोबाइल तो अंदर ही छूट गई, प्लीज़ उसे जाकर लाइए ना। तो आप वहाँ से आएंगे, गाड़ी से जाने वाले हैं, फिर आएंगे, ताला खोलेंगे, फिर मोबाइल निकालेंगे, फिर बंद करेंगे। इस तरह से काफ़ी मतलब आप उतना आसान काम नहीं है कि पेन उठा के दे दिए, रुमाल उठा के दे दिए। इसके लिए आपको काफ़ी मशक्क़त करना पड़ा, टाइम देना पड़ा। फिर फिर आप जो है आपका भाई या बहन जो आपसे कहा है कि मेरी मोबाइल ला के दे दो, आपको बोलेगा थैंक यू भैया, तो आप वहाँ केवल कह दोगे वेलकम, तो वो जानेगा कि आप केवल फॉर्मेलिटी के लिए कह रहे हो। तो ऐसे मौक़ों पर आपको कहना चाहिए it's okay, clear. It's okay बोलोगे आप तो उसको लगेगा कि आपने फॉर्मेलिटी नहीं अदा की है और जो है आप कहना चाहते हो कोई बात नहीं, ठीक है। It's okay मतलब क्या होगा, कोई बात नहीं, ठीक है। तो इस प्रकार किसी के लिए कोई भारी चीज़ उठा के ला के, जैसे मतलब दो मंजिलों पर चढ़ा दिए, कोई कह दिया कि ये हमारा छत पर पहुंचा दो, ये एक मंजिल या दो मंजिल पहुंचा दिए। आप आपके जो है घर किसी के छत से शर्ट उड़ कर चली आई, कोई भी कपड़ा वगैरह, तो आप आपसे कह दिए प्लीज़ उसे दे दो, तो आप ले जाके दे दिए तो बोलेगा थैंक यू, तो आप क्या कहोगे इट्स ओके, क्लियर। और एक बात का ध्यान देना चाहिए, ये सभी शब्द कहते समय आपके चेहरे पर हल्का सा स्माइल होनी चाहिए, ताकि ये ना लगे कि आप जो है आपको बहुत परेशान है, आप खुशी से मदद किए। तो आपके चेहरे पर हल्का सा मुस्कान होना ज़रूरी है, हल्का सा मुस्कान होना चाहिए। तो चलिए अगला शब्द देख लेते हैं, My Pleasure, या My Pleasure की जगह इट्स My Pleasure भी कहा जाता है। शॉर्ट में प्लीजर, जैसे वेलकम शॉर्ट में था तो डिटेल में यू आर वेलकम भी कहते हैं। My Pleasure ना कह के इट्स My Pleasure भी आप कहते हैं। तो इट्स My Pleasure का मतलब क्या है कि यह तो मेरा सौभाग्य है, खुशनसीबी है कि मैं आपके लिए ये काम कर सका। तो ये भी थैंक यू के बदले में ही बोला जाता है। कब बोला जाता है, जैसे आपकी कोई मदद कर दी, कि आप किसी की मदद किए, वो फार्मली भी मदद हो सकती है, इनफॉर्मली भी। मतलब क्या, जैसे पद में पोजीशन में बड़ा है, ठीक है, उसकी भी मदद कर सकते हैं, अपने यार दोस्तों की भी, किसी की भी मदद कर सकते हैं। और आप चाहते हैं कि बात को जो है वहीं ख़त्म ना हो, थोड़ा बात आगे भी बढ़ाना चाहते हो, तो इट्स My Pleasure, प्लेजर का प्रयोग करेंगे। वहीं अगर आप चाहते हैं कि बात को वहीं ख़त्म कर दिया जाए तो आप वेलकम करके छुट्टी लेते हैं, वेलकम या यू आर वेलकम करके, क्लियर। लेकिन आप बात बढ़ाना भी चाहते हैं तो my pleasure, it's my pleasure. जैसे इसका प्रयोग किन मौक़ों पर ज़्यादा सही रहता है, My Pleasure. जैसे मान लीजिए आपकी वाइफ का बर्थडे पार्टी है, आप आप उसके लिए कोई मतलब विशेष जो है बर्थडे है आपके वाइफ का या किसी का भी आपके घर में, परिवार में या अपने दोस्त के किसी के लिए भी, आप जो है स्पेशल बर्थडे पार्टी रख दिए और उसको पता नहीं है और बाद में पता चला, तब आपको कहेगा थैंक यू या थैंक्स बोलेगा, तब आप उससे कहेंगे कि My Pleasure या इट्स My Pleasure. कहने का मतलब यह तो मेरा सौभाग्य है, खुशनसीबी है कि मैं आपके लिए इतना कुछ कुछ कर सका, ठीक है। तो इस तरह से आप वहाँ वेलकम का प्रयोग करना बेटर नहीं माना जाएगा, क्लियर। तो इस तरह से आप ध्यान दीजिए, परिवार में अपनी वाइफ के लिए स्पेशल मतलब बर्थडे पर कोई स्पेशल पार्टी रखें, अपने बेटे के लिए रखें, बेटे के लिए रखें, मतलब जिसको भी आप चाहे अपने दोस्त के लिए रखें, अपनी खुशी से आप कोई भी पार्टी किसी के लिए रख दिए या कोई भी काम अपनी खुशी से कर रहे हैं, अपनी इच्छा से कर रहे हैं, तो अगर वो आदमी थैंक यू बोलेगा तो आप कहोगे इट्स My Pleasure, कि मेरी खुशनसीबी है कि मैं ये आपके लिए कर सका, क्लियर। मेरा सौभाग्य है, खुशनसीबी है कि मैं आपके लिए कर सका। इसीलिए ये शब्द जो है आप अपने ग्राहकों के लिए भी बोल सकते हैं, कस्टमर के लिए भी बोल सकते हैं। आप किसी कंपनी में हैं या कहीं भी हैं, आपका कोई दुकान पर है तो आपके अपने कस्टमर के लिए भी आप ये वर्ड My Pleasure कह सकते हैं, क्योंकि आप, आप उसकी हेल्प किए, वो कहा आपको थैंक यू, तो आप भी कहते हैं My Pleasure, ये इट्स My Pleasure, मेरी खुशनसीबी है कि मैं आपके लिए कर सका इतना कुछ। तो आप खुशी से मदद, अपनी इच्छा से उसकी मदद करते हैं, इसलिए तो कस्टमर केयर वगैरह सब यूज़ कर देते हैं इस तरह से। और इस इसी से मिलता जुलता शब्द है I am happy to help you help, I am happy to help, ये भी जो है मदद के थैंक यू के बदले में बोला जाता है, My Pleasure के बदले में, क्लियर। तो I am happy to help, इसमें भी कस्टमर, इसे भी आप कस्टमर से ही कहते हैं, स्पेशली कस्टमर से ही कहते हैं। जब आप किसी की मदद के लिए कोई, कोई थैंक यू बोलता है तो थैंक यू कहते हैं, तो आप उसके बदले में कहते हैं कि I am happy to help, मतलब मुझे खुशी है कि मैं आपकी मदद कर सका, मैं आपके काम आ सका। I am happy to help मतलब मुझे खुशी है कि मैं आपके काम आ सका, आपकी मदद कर सका, इसके बदले में उसको प्रयोग करते हैं। और यही नहीं, I am happy to help की जगह आप एनी टाइम का भी प्रयोग कर सकते हैं। इसी से रिलेटेड ये भी वर्ड है एनी टाइम। इसका अर्थ है कि मैं आपकी मदद के लिए हमेशा हाजिर हूँ। एनी टाइम मतलब किसी भी समय, मैं आपकी मदद के लिए किसी भी समय हाजिर हूँ। तो इस तरह से My Pleasure से रिलेटेड ही I am happy to help, any time, ये दोनों वर्ड भी हैं। वैसे My Pleasure का प्रयोग आजकल बहुत ज़्यादा होता है, लेकिन इन दोनों का भी प्रयोग अपने कस्टमर के लिए आप कर सकते हैं। या फिर आप यही नहीं, एनी टाइम का प्रयोग कस्टमर के लिए नहीं, आप अपने फैमिली में अपने फ्रेंड के साथ भी यूज कर सकते हैं। अपने फैमिली में या अपने फ्रेंडों के साथ कर सकते हैं। जैसे आप उन मौके पे कहना बेटर होगा, जैसे आपका दोस्त है, ठीक है, अपने दोस्त का आप कोई पुराना अटका काम करा दिए या कहीं सिफारिश डाल के उसकी कोई डिस्काउंट करा दिए, ठीक है, तो इस तरह से कोई भी काम करवा दिए अपने फ्रेंड का या अपने परिवार में किसी का, तो वो अगर आपको थैंक यू बोलेगा तो आप उसका, उसके बदले में आपको बोलना चाहिए एनी टाइम, मतलब आप उसकी मदद के लिए हमेशा हाजिर हूँ। ऐसा कहना चाहते हैं कि एनी टाइम, किसी भी समय में आपकी मदद करने के लिए हाजिर हूँ। इस तरह से इनका प्रयोग करना चाहिए। अगला शब्द है Mention not. Mention not या इसको don't mention it भी बोलते हैं, नो मेंशन भी बोलते हैं। ज़्यादा तो Mention not बोला जाता है, लेकिन आप इसको don't mention it, no mention का भी प्रयोग करते हैं। तो इसका प्रयोग आप तब करते हैं don't mention या Mention not, no mention, जैसे thank you के बदले में होता है। इसका प्रयोग तब करते हैं जब आप कहना चाहते हैं कि thank you कहने की कोई ज़रूरत नहीं है, छोटा सा तो काम था, इसे हम अपने दोस्तों या रिश्तेदारों के साथ भी कर सकते हैं। ठीक है, तो Mention not का प्रयोग आप कर, कब करना चाहिए? जैसे आप जब ये कहना चाहते हैं Mention not, आपको कोई thank you बोला, आप कहना चाहते हैं कि Mention not, mention माने चर्चा करना, उल्लेख करना कि thank you कहने की कोई ज़रूरत नहीं है, मतलब छोटा सा तो काम था, don't mention it, इसका चर्चा ना करो, नो मेंशन, छोटा सा तो काम था, मैंने इसे कर दिया। तो इसका यूज अक्सर जो है आप तब करते हैं जैसे आप कहना चाहते हैं छोटी सी तो मदद थी, मैंने कर दिया, अनायास आप परेशान हो रहे हो, हम्म, क्यों परेशान हो रहे हो, thank you बोल रहे हो, मैं तो छोटा सा काम था कर दिया। और एक बात ये भी ध्यान दिए, Mention not का प्रयोग आप अक्सर अजनबियों से thank you के जवाब में करते हैं। कोई भी अजनबी है आपसे मिल गया रास्ते में, तो अजनबी कोई आप हल्का सा हेल्प किया दिए उसके, वो कह दिया, तो अजनबियों से भी आप Mention not का प्रयोग करते हैं। इसका प्रयोग बात को वहीं ख़त्म करने के लिए करते हैं, क्योंकि आप अजनबी से ज़्यादा बात करना नहीं चाहेंगे, तो आप बात को अगर वहीं ख़त्म करना चाहते हैं तो वहीं करते हैं, आप रुकना नहीं चाहते हैं। जैसे रास्ता चलते आपसे कोई अजनबी कोई हल्का सा आपकी हेल्प कर लेना चाहते तो आप कर दिए, वो thank you बोलना तो आप Mention not करके या don't mention it करके आप वहाँ से चलना चाहते हैं, बात को वहीं ख़त्म करना चाहते हैं, रुकना तनिक भी नहीं चाहते हैं। तो ऐसे मौक़ों पे आपको Mention not या don't mention it या नो मेंशन का प्रयोग करते हैं। I hope आपको समझ में आ गया होगा। तो जो है thank you के बदले में कितने शब्दों का प्रयोग कर सकते हैं और कौन सा वर्ड किन मौक़ों पर बोल सकते हैं। तो वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक कर दीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए, ताकि सभी लोगों को जानकारी मिल सके। कुछ लोगों को जिनको भी कन्फ्यूजन रहता है इन सभी शब्दों का कि बोलते तो हैं लेकिन किन मौक़ों पर बोलना चाहिए, कुछ लोग गलत भी बोल देते हैं। कोई अच्छा जानकार होगा तो वो मतलब कि गलत मान लेगा, तो इसलिए आप हास्यप्रद हो जाओगे। तो इसलिए आप अपनी इंग्लिश को इम्प्रूव करने के लिए इस तरह से शब्दों का प्रयोग करिए। तो बने रहे मेरे साथ, वीडियो को शेयर कर दिए, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि ऐसी बहुत महत्वपूर्ण जानकारियाँ हम आपके लिए लाते रहेंगे। और सीखते रहे, सपोर्ट करते रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।